हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आपका फिर स्वागत है TechnicalAnil चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम अपने वीडियो के बैकग्राउंड को कैसे इरेज कर सकते हैं kinemaster की सहायता से। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और आप अपने क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आइए चलते हैं फ़ोन स्क्रीन पर। तो दोस्तों, सबसे पहले हम अपने फ़ोन में kinemaster एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे और फिर इसको ओपन होने के बाद जैसे न्यू प्रोजेक्ट शुरू करेंगे। अब यहाँ, यहाँ से हम लोग कोई भी अपनी फॉर्मेट चूज़ कर लेते हैं। अब जैसे यहाँ से आप कोई भी बैकग्राउंड जो आपको लेना है वो आप ले सकते हैं। और अगर आप चाहें तो अपने फ़ोन के ब्राउज़र में जाकर वहाँ से कोई भी अच्छा सा बैकग्राउंड डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ से भी चूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर इनमें से कोई भी बैकग्राउंड ले लेता हूँ। तो मैं ये ब्लू कलर वाला बैकग्राउंड चूज़ कर लेता हूँ और फिर अब आप यहाँ से अपने कोई, कोई भी लेयर में जाके यहाँ से मीडिया फाइल आप सेलेक्ट कर सकते हैं जिसका आपको बैकग्राउंड इरेज करना है। जैसे मैंने यहाँ पर ये, ये वाली वीडियो चूज़ कर ली है। ये वाली लगभग जैसे हमें जिस भी वीडियो का बैकग्राउंड इरेज करना है वो उसका बैक, बैकग्राउंड अगर हरा हो तो अच्छी तरह हो जाता है। तो जैसे मैंने ये वाली चूज़ कर ली है, तो अब मैं इस बैकग्राउंड को इस वीडियो के बराबर लेंथ कर लेता हूँ इसके। जैसे ये इसके बराबर मैंने कर ली है। और अब इस वीडियो को इसे पूरा मिला लूँगा। अगर आप चाहे तो इसको रोटेट भी कर सकते हैं। जैसे अब ये, अब ये पूरा सेट हो गया है। आप इसको जितना आपको क्रॉप करना है पहले आप क्रॉप कर लीजिए, नहीं तो बिना क्रॉप किए भी कर सकते हैं।
<clears throat> जैसे अब ये क्रॉप हो चुका है। अब यहाँ राइट वाले निशान पर क्लिक करेंगे। अब <clears throat> इस वीडियो पे क्लिक करके क्रोमा की में जाएंगे। अब क्रोमा की जैसे यहाँ पर हमें इनेबल करनी है, तो अब हम ऐसे ही राइट वाले निशान पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों ये देखो <clears throat> यहाँ पर इस वीडियो का बैकग्राउंड जो पूरा का पूरा इरेज हो चुका है। तो ऐसे हम वीडियो का बैकग्राउंड इरेज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर कोई भी थोड़ा सा भी बैकग्राउंड कलर यहाँ पर नहीं दिख रहा। तो दोस्तों इसको हम जैसे यहाँ पर हमने इसका बैकग्राउंड इरेज कर दिया है, तो हम इसको यहाँ पर सेव भी कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो यहाँ पर टेक्स्ट वगैरह टेक्स्ट वगैरह कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे मैं इसको सेव कर रहा हूँ, तो आप यहाँ पर अपना रेजोल्यूशन वगैरह सेलेक्ट करके एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। धन्यवाद।